हेलो गाइज, जॉब इंफॉर्मेशन यूट्यूब चैनल में आप सुभी का स्वागत है, अगर आपने इस चैनल को सस्क्राइब ने किया, तो सस्क्राइब करते हैं, और साथ में बैल आकर ही दबाते हैं, ताकि मैं जो भी वीडियो डालू, आप सोको नोडिफिकेशन मिल स चाटे, तो चलिए, और पहला डोक्यूमेट जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, यह है एडूकेशन सेटिफिकेट, एडूकेशन सेटिफिकेट बहुत ही जादा जारी है, एडूकेशन से भी पता जालता है, आप 10 पास किये हो, या 12 पास किये हो, क्या किये हो, है तो मैं आपको दूसरे document के और लेके चलता हूँ वो है कास certificate होते क्या वाई कास certificate होते हैं कि आप किस कास से ब्लोम करते हो कास certificate आप जब भी बनवा रहे हो यह आप online apply करो और इसमें भी signature होना चीए sdm dm का signature इसमें अनिवाद है और अभी जो कास certificate नहीं बन रहे हैं उसमें साथ ही बगल में आप देख रहे हैं उस कास certificate जो बना हुआ उसमें साथ में आपका फोटो गई है signature ठीक है तो आप जब भी कास certificate बनाए इस चीज का ध्यान आप दे और तीसरे जो डोक्यूमेंट है वह आप यहां पर देख रहे हैं वह है religion certificate ठीक है religion certificate भी बहुत और रही है ठीक है यह भी आप जब भी बनवा रहे हैं यह आप online ही बनवा ठीक है और किसी दूसरे मवाली के पिछे नहां पड़े ठीक है कोई भी बोलता है क्या चलो भाई मैं आपका religion certificate बना दू क्या भाई यह मजाक है क्या तुरंद बना देंगे कोई भी और इसे भी रेसीडेंस certificate या डूमेसाहिल certificate यह भी जब भी आप बनवा है यह भी online बनवा है ठीक है इसमें भी आपका बगल में फोटो होगा फोटो हां होगा ही फोटो भी इसमें लगेगा और यह भी sdm और dm या तहसाहिल से आप बनवा सकते हों पर जाए पाचमा जो document आपको ले आना है वह ले जाना है school character certificate भाई हर बंदे के लिए character भोत ही अभिवह है ठीक है तो क्रेक्ट्र से आपको पता चलता है कि कहीं आपने किसी का मश्वर्ण तो नहीं किया है यह अब टर्रिर्स्तौ नहीं है तो इस से आपको पता चलता है इसलिए आपको character certificate बनाना, बनाना कैसे है, यह आप school, अगर आप school में बढ़ाये करते हैं, तो हहाँ पर principal के द्वारा बन जाएगा, या आप college में पढ़ाये करते हैं, या institute में पढ़ाये करते हैं, वहाँ का जो भी HOD, या कोई भी बड़े principal है, उनसे उसका signature प्रूब होना च अगर भाई नहीं की हैं, तो subscribe करीदे यार, मैं और भी आगे आपके लिए नया नया वीडियो लाते रहूँगा, तो चलिए, time waste में चलता हूँ, छठा document जो आपको लेके जाना है, वो क्या लेके जाना है, अगर आप साधी सुदा नहीं है, या साधी सुदा है, तो उसके कि लिए कुछ तो प्रूब होना चाहिए न, इसलिए unmaric certificate, अब मैं बताओंगा कि unmaric certificate होता क्या, unmaric certificate होता है, कि आप अगर 21 साल से उमर जादा है, तो इसमें unmaric certificate ले जावी सकते हैं, नहीं भी ले आ सकते हैं, 21 साल से कम है, तो वहाँ पर अनिवारी है, आप unmaric certificate लेके है, आप इसे ले आगी सकते हैं, अगर है तो जरूर ले जाएं, यह बहुत मदद करेगा, नहीं है तो कोई बात नहीं आप जा सकते हैं, तो आते हैं हम साथमा डोक्यूमेंट की ओर, साथमा डोक्यूमेंट है क्या, NCCA, अगर आप NCCA जोईन है, अगर वह आप complete किये हैं इसका कोर्स, वो सेटिपिकट आपके पास है, तो इस सेटिपिकट को आप लेके जाएं, इसमें आपको हाइड में छूट मिलेगा, और सारा जो भी उसका फिजिकल एफिसेंसी टेस्ट होता है, उसमें आपको छूट मिलेगा, तो आई आठमा डोक्यूमेंट के और चलते ह ठीक है, इस्टिक, डिस्टिक और नेसमल, ये तीन सेटिपिकेट लेके जाएं, लेकिन हाँ, इसमें ये बहुत बड़ा न्यूज आया है, कि आप जब ये तीन सेटिपिकेट लेके जाते हैं, तो इसमें से आपका नेसमल अगर सेटिपिकेट लेके जा रहे है, तो उसमें relation certificate, relation certificate होता क्या है, जैसे कि मेरा बड़ा भाई है, वो इंडियन आर्मी में, ठीक है, तो मेरा बड़ा भाई जो इंडियन आर्मी है, उसके मदर से मैं इंडियन आर्मी जोइन कर सकता हूं, उसमें क्या बाइ मुझे छूट मिलेगा, या मुझे, और भी बहुत सारे चीज़ म उफर मिलेगा मुझे अच्छा पोस्ट भी मिल सकता है क्योंकि मेरा भाई अगर चलो मान के चलो कमांड हो है तो मुझे भी अच्छा एक पोस्ट मिली जागा यार ऐसा तो बात नहीं है मैं भी गमज़र नहीं है उपने भाई से तो यह था मेरा आखरी अगर आपने यह सब सारा डोक किमेंट बना लिया तो कोई झान सकता हाई यह है और हाँ इस चनल को अभी तक यार तो मिलते है शपर करें सब्सक्राव ने वा रफ सुन सब्सक्राएं बात नइक्स एक मैनत करें सफलता उपको जरूर्त होगा कोई ह justement हराने वाला